सलमान खान ने हाली में अपनी ट्वीट के कारण बवाल खड़ा होने के वज़े से पूरी देशवासियों से माफी मांगा सलमान का कहना है कि उनकी पिताजी ने उने फोन करके बोला कि सभी उनके ट्वीट के गलत मतलब निकाल रहे हैं तथा उसे डिलीट कर सभी से माफी मांगने को कहा सरमान ने ट्विट्स के द्वारा सभी से माफी मांगी और बताय कि उनका कुई मतलब नहीं था किसी को ठेज पहुचाना उन्होंने किसी भी धरम का विरोध नहीं किया या सपूर्ट विक सभी धर्म का सम्मान करते हैं आगे ये भी बताया कि उन्होंने टाइगर को फासी देने की बात रखी थी और याकुब को उनके भाई की किये की सजा देने से परहेश किया लेकिन इससे वे किसी धर्म का सपोर्ट नहीं कर रहे थे आखिर में उन्होंने अपने ट्वीट के वजे से जो भी मिसंडिस्टैनिंग हुई उसके लिए भी माफी मांगा चलिए अब ये देश पर निर्भर है कि क्या वे इस बात के लिए सलमान को माफ करेंगी